बृजभूषण के खिलाफ चुनाव लड़ेगी महिला पहलवान, रोचक हो गया महासंघ का चुनाव। दोस्तों, भारतीय कुश्ती महासंघ का चुनाव रोचक हो गया है। महासंघ के अध्यक्ष पद के मुकाबले बृजभूषण सिंह के खिलाफ यौन उत्पीड़न मामले की गवाह रही अनीता श्योरण ने नामांकन दाखिल कर दिया है। दोस्तों, दिल्ली कॉमनवेल्थ गेम्स में स्वर्ण पदक जीत चुकी अनीता श्योरण ने सोमवार को ही नामांकन दाखिल किया है, जो आखिरी दिन था। कुश्ती महासंघ के चुनाव के लिए 12 अगस्त को मतदान होना है। यदि अनीता इस चुनाव में जीत जाती है तो वह अपने आप में इतिहास होगा, क्योंकि वह पहली ऐसी महिला अध्यक्ष होंगी। दोस्तों, कुश्ती के खेल में अब तक पुरुष पहलवानों का भी प्रभुत्व रहा है, लेकिन अनीता श्योरण इस रीत को बदल बदल सकती है। दोस्तों, इसके अलावा बृजभूषण गुट को पटकनी देना भी एक उपलब्धि होगा। बृजभूषण के समर्थकों ने अध्यक्ष समेत पंद्रह पदों पर अपने नामांकन दाखिल किए हैं। बृजभूषण के समर्थकों ने भी अध्यक्ष समेत सभी पंद्रह पदों पर अपने नामांकन दाखिल किए हैं। ऐसे में यह भी दिलचस्प होगा कि नतीजा किसके पक्ष में जाता है। बृजभूषण पर छह महिला पहलवानों के यौन उत्पीड़न का आरोप है। फिलहाल वह दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट से जमानत पर हैं। उन्हें इसी मामले में चुनाव लड़ने से बेदखल किया गया है। उनके परिवार के किसी भी सदस्य को चुनाव लड़ने की परमिशन नहीं दी गई है। मतदाता सूची में भी बृजभूषण शरण सिंह या उनके परिवार का कोई भी मेंबर नहीं है। इसके बाद भी बृजभूषण रुतबा नहीं छोड़ना चाहते। उन्होंने सोमवार को कुश्ती महासंघ की प्रदेश यूनिट्स की मीटिंग बुलाई थी।